नमस्कार, मैं मनोज कुमार। बकलो में अभी अभी MilitaryExercise हुई मार्च महीने में। ये अमेरिका और भारत के सैनिकों के बीच में हुई है, मिलिट्री के बीच में, आर्मी के बीच में ये हुई है। इन दोनों आर्मियों ने इसमें भाग लिया। ये बकलो कहाँ पर है इसके बारे में मैं बताना चाहता हूँ। ये भारत देश में पड़ता है, ये तो आपको सबको पता है। बकलो एक कैंटोनमेंट एरिया है और यहाँ पे स्पेशल फोर्सेस का ट्रेनिंग स्कूल भी है। आर्मी की स्पेशल फोर्सेस है, इनके ट्रेनिंग स्कूल यहाँ पर है। और ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, हिमाचल प्रदेश की चंबा डिस्ट्रिक्ट में ये पड़ता है। चंबा आप जानते हैं कि एक रिच कल्चर्ड एक डिस्ट्रिक्ट है और यहाँ के युवा भी कल्चरली कल्चरली काफ़ी एफर्ट्स करते हैं कल्चर के हिसाब से कि कल, कल्चर हमारा प्रिजर्व रहे और इसकी संपन्नता के लिए वो काम भी करते हैं, आप जानते हैं। और ये जो बकलो है इसके मैं अगर एग्जैक्ट लोकेशन बताऊं ये कहाँ पर है हिमाचल का, जिसको नहीं पता है वो आ, सुने कि ये देखिए, आप अगर जब चंबा जाते हैं, बाया द्रमण होकर अगर आप जाते हैं तो ये ककीरा से कुछ ही कुछ मीटर आगे ये पड़ता है। यहाँ से ऊपर को आपको टर्न लेना होता है लिंक रोड पे, बकलो के लिए स्पेशल टर्न आपको लेना पड़ता है। और ये जो बकलो उसके कुछ ही किलोमीटर में बकलो जो कैंटोनमेंट एरिया है वो आ जाता है, उसके आगे को ये रोड चला जाता है। और चुवाड़ी साइड में भी, चुवाड़ी मैं यहाँ से गया हूँ और एक बीच में नड़ी नाल भी, नड़ी नाल नामक एक गाँव भी पड़ता है, वहाँ पर मैं रुक कर कुछ खाना भी वहाँ पर खाया था, यानी कि लंच वहाँ पर किसी के घर में किया था, जो कि काफ़ी अच्छे लोग वहाँ पर हैं, क्योंकि मैं उनको जानता भी नहीं था, फिर भी उन्होंने ठीक ठाक से <laughs> चलिए ये प्राइवेट बात है। तो मैं आगे चलकर आपको बताता हूँ कि ये मिलिट्री ऑपरेशंस में जो जॉइंट मिलिट्री ऑपरेशंस होते हैं उनकी जो कैपेबिलिटी है, ऑपरेबिलिटी है, जैसे उनको बढ़ाने के लिए कि किस तरह से वो युद्ध युद्ध में कहीं वॉरफेयर होता है, ये ये कोई वार गेम होती है जस्ट ये, जैसे स्पेशल ये ये जो ट्रेनिंग करते हैं इसमें एक वार तो नहीं होता एक्चुअली में, पर बस वैसे ही वार टाइप में सिचुएशंस दी जाती हैं, उसमें ये ट्रेनिंग्स करते हैं। तो ये दोनों नेशंस के, दोनों राष्ट्रों के जो सैनिक्स हैं उनके बीच में जो टैक्टिक्स हैं उनको बढ़ाने के लिए ये सब किया जाता है। और ये देखिए, ये जो MilitaryExercise होती है जॉइंट में, ये ऐसे ही नहीं हो जाती हर किसी देश के साथ, बल्कि उन देशों के साथ होती हैं जिनके साथ जो ट्रस्ट है वो ठीक सा बना होता है। तो स्पेशल फोर्सेस के बारे में हम जान लेते हैं। इसमें इतना ही है सिर्फ कि वज्रा VajraPrahar जो है इसका इलेवेंथ एडिशन अभी हुआ है और टेंथ एडिशन आपको पता है कि यूएस में हुआ था, यूएस के सियालेट में हुआ था, सियालेट शहर में हुआ था ये यूएस के 2010 वाला जो टेंथ एडिशन है वो दो नॉट 2010 बल्कि tenth edition of Vajra Prahar MilitaryExercise. तो स्पेशल फोर्सेस के बारे में हम जल्दी से जानते हैं। जैसे इंडियन की, इंडिया की जो INDIAN ARMY की स्पेशल फोर्सेस हैं, इंडिया की जो स्पेशल फोर्सेस है उसके बारे में अगर पता करें तो मार्कोस मार्कोस जो है नंबर वन फोर्सेस में आता है, स्पेशल फोर्सेस के नंबर वन पे। मेराइन कमांडोज इसमें होते हैं और ये नवल नेवी उसको अंडर जिसके अंडर नेवी के अंडर ये काम करते हैं। तो पैरा पैरा कमांडोज होते हैं, पैरा कमांडोज INDIAN ARMY में से चुने जाते हैं। ये यानी कि इसका जो अंडर है ये INDIAN ARMY इसका सुपरविज़न करती है। तो गरुड़ होता है, गरुड़ कमांडोज कमांडोज फोर्स होती है, ये एयरफोर्स में से होते हैं। एयरफोर्स यानी कि मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि एयरफोर्स इसको कंट्रोल करती है गरुड़ कमांडोज को। और घातक फोर्स, घातक फोर्स के बारे में आपने सुना है कि INDIAN ARMY की एक फोर्स होती है। वैसे तो हर फोर्सेस में ये छोटा सा गुट होता है जो कि स्पेशल पर्पज़ के लिए बनाया जाता है। तो एक नेशनल सिक्योरिटी गार्ड होते हैं और जिनको ब्लैक कैट कमांडोज के नाम से भी जाना जाता है। ये सी ए पी एफ और INDIAN ARMY में से होते हैं। ये सी ए पी एफ मतलब central armed police forces, police force, इसका ये फुल फॉर्म है। नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के बारे में आपको मैं बता रहा हूँ। तो COBRA, COBRA जो COBRA फोर्स है वो उसके सी ए पी एफ इसको अंडरमाइन करती है। सी एफ यानी कि रूल करती है, कंट्रोल करती है। तो सी ए पी एफ मैंने फिर से आपको बता रहा हूँ, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स हैं। इसके जो कमांडो होते हैं यानी कि उसके जवान होते हैं, उसमें एक स्पेशल जो एक फोर्स बनाई जाती है COBRA. तो COBRA आपको जानते हैं कि नक्सलवादियों से स्पेशल स्पेशल ट्रीटमेंट के लिए ये बनाई जाती है और इसको स्पेशल कमांडोज, स्पेशल जवान इसमें होते हैं, यानी कि इनको ट्रेनिंग होती है COBRA को। आपने सुना कि छत्तीसगढ़ में अभी अभी आपने सुना था थर्टी वन जो जवान है वो समहाउ घायल हैं और ट्वेंटी फोर जवान जो है वो शहीद हो चुके हैं। आपने सुना इन न्यूज़ में लास्ट लास्ट वीक। तो इसके अलावा जो स्पेशल फ्रंटियर फोर्स होती है एस एफ एफ, ये जो स्पेशल फ्रंटियर फोर्स होती है ये करती है आर ए डब्ल्यू के रॉ के अंडर ये काम करती है, यानी कि ये रिसर्च विंग के अंडर काम करती है। भी एक रिसर्च विंग के इसमें वॉलंटियर जो जवान होते हैं वो होते हैं। फोर्स वन है, फोर्स वन जो है स्पेशल फोर्सेस में आता है, ये मुंबई की फोर्स है और मुंबई में आपको बताया कि कुछ टाइम पहले 2008 में लगभग ये उसके 2008 के बाद लगभग ये बनी है। तो तब जो है मुंबई में काफ़ी ज़्यादा हमले हो रहे थे, इसलिए इसको बना दिया गया उसको निपटने के लिए। तो स्पेशल फोर्सेज ऑफ यूएसए के बारे में हम जान लेते हैं कि यूएस में कौन कौन सी स्पेशल फोर्सेज है। तो ये कि आर्मी ग्रीन ग्रीन बेरेट्स हैं नंबर वन पे, आर्मी नाइट्स नाइट स्टॉकर्स हैं और थर्ड थर्ड नंबर पर आर्मी रेंजर्स है। ये तीनों आर्मी की ही एक फोर्सेज है, आर्मी की सिर्फ मिलिट्री की ये आर्मी की फोर्सेस है। और नवल में देखिए आप अगली तीन, उसमें भी तीन फोर्सेज है, स्पेशल फोर्सेज है, नेवी नेवी सील्स है, नेवी सील्स मिशन है, नेवी एस डब्ल्यू सी सी है। तो ठीक है, तो इतना इतना होने के बावजूद अगर मेराइन में हम देखें तो मेराइन मार्सोक हैं, मेराइन रिकॉन है, मेराइन रिकॉन मिशन है। अब स्पेशल फोर्सेज आप एयर फोर्सेस में देखिए, एयर फोर्सेस में आपका एयरफोर्स स्पेशल टैक्टिक्स है, और इतनी इनकी स्पेशल फोर्सेज है यूएस की, कुल मिलाकर दस हैं। INDIA-US एक्सरसाइजेस के बारे में हम जल्दी से बात करते हैं। INDIA-US यूएस एक्सरसाइजेस के बारे में एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास आप याद रख, रख, रख सकते हैं कि एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास जो है इंडिया और यूएस के बीच में होती है। ये आर्मी दोनों देशों की आर्मी कंडक्ट करती है। कोप इंडिया, कोप इंडिया जो है एयरफोर्स दोनों दोनों देशों की एयरफोर्स के बीच में होती है। रेड फ्लैग, रेड फ्लैग एक ऐसी एक्सरसाइज है जो कि मल्टीलैटरल है, यानी कि अमेरिका और बहुत सारे जो अमेरिका जिन देशों पर ट्रस्ट करता है उनके बीच में ये होती है। मालाबार एक्सरसाइज, मालाबार एक्सरसाइज जो है काफ़ी चर्चा में रहती है। ये trilateral military exercise, naval exercise है जो तीन देश यानी कि यूएस, इंडिया एंड जापान, ये तीन देशों के बीच में होती है। और इसको लास्ट एडिशन में इसको ऑस्ट्रेलिया को भी इनवाइट किया गया था। और एक एक है पासेक्स एक्सरसाइज है, वो कभी कभार होती है, ये अचानक बुलाई जा सकती है कभी भी, जब दोनों देशों के मिलिट्रीज को लगे कि हाँ ये सही समय है इसको कंडक्ट करवाने का। इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूँ। आप सब्सक्राइब करें ताकि आप और इश्यूज़ पर, हिमाचल प्रदेश के और इश्यूज़ हैं उसको मैं लगातार कंटिन्यू करूँगा। अगर आप अपना सपोर्ट बनाते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं और इसको वीडियो को लाइक करते हैं और कमेंट जरूर करें आपको किस तरह के वीडियो ये किस तरह से लगे, इसमें सुधार क्या हो सकता है। और मैं हिमाचल की जो काफ़ी ज़्यादा जो प्रोमिनेंट न्यूज़ेज़ हैं या न्यूज़ न्यूज़ेज़ मेरा मतलब है जो चर्चा में रहती हैं और जो ज़रूरी एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से और इन्फॉर्मेशन पर्सपेक्टिव से ज़रूरी है, उसको मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूंगा और मैं इम्प्रूव करने का इसमें पूरा प्रयास करूंगा। आप सपोर्ट बनाए रखें। Thank you. Subscribe करें और लाइक करें। Thank you. नमस्कार।